हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका इस क्लास में जिसमें आपको पढ़ाने वाले हैं क्लास फाइव के मैथ की वर्कबुक, जिसका आज डे है 68 और टॉपिक है एलसीएम एंड एचसीएफ। क्वेश्चन हमसे पूछा गया write the prime factor of the given number. Prime factor का मतलब होता है अभाज्य गुणनखंड लिखिएगा जो नंबर आपको दिए गए हैं। अब ये अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं, मतलब जो रेस, जो रेशनल नंबर होते हैं, सॉरी रेशनल नंबर क्यों, प्राइम नंबर, जैसे two three five seven eleven thirteen, इस प्रकार से फैक्टर आने चाहिए। फैक्टर अलग चीज़ होती है, प्राइम फैक्टर अलग चीज़ होती है। वो दोनों चीज़ें पहले हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। जैसे ये ट्वेल्व है, इसके फैक्टर हो जाएंगे one two three four six और ट्वेल्व। कहने मतलब है इन सब की टेबल में ट्वेल्व आते हैं, तो ये तो फैक्टर हो गए। लेकिन जब प्राइम फैक्टर की बात करेंगे तो अलग बात हो जाती है। प्राइम फैक्टर को हम इस प्रकार से भी कर सकते हैं, टू से डिवाइड करेंगे सिक्स, फिर टू से डिवाइड किया थ्री और फिर थ्री से डिवाइड किया वन। तो प्राइम फैक्टर ट्वेल्व के हुए two into two into three, ये प्राइम फैक्टर, दैट ये प्राइम नंबर ही हमेशा आएंगे तो वो प्राइम फैक्टर बोले जाते हैं। तो अब जो हमसे करवाया जा रहा है वो प्राइम फैक्टर करवाए जा रहे हैं। ट्वेल्व है हमारे पास तो ट्वेल्व के फैक्टर का प्राइम फैक्टर करेंगे इस प्रकार से सिक्स थ्री और लास्ट में वन आ गया। ये two into two into three ये प्राइम फैक्टर हो गया। इसी प्रकार से एटीन के कर सकते हैं हम, लास्ट में एट है तो टू से डिवाइड करेंगे नाइन। अब नाइन टू के टेबल में नहीं आता तो थ्री से डिवाइड करें, थ्री थ्री या नाइन और थ्री वन या थ्री, तो ये two into three into three ये एटीन के प्राइम फैक्टर हो गए। इसी प्रकार से ट्वेंटी एट टू से डिवाइड करेंगे तो हाफ हो जाएगा यानी फोर्टीन, फिर टू से डिवाइड करेंगे सेवन और फिर सेवन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो टू टू सेवन ये प्राइम फैक्टर हो गए। फोर्टी टू ट्वेंटी वन सेवन और one, seven into three twenty one, twenty one into two forty two, तो टू थ्री सेवन ये फोर्टी टू के प्राइम फैक्टर होंगे। इसी प्रकार से फोर्टी फाइव, तो या फाइव है, जिस नंबर के लास्ट में फाइव होता है या तो फाइव से कैंसिल होगा या थ्री से भी हो सकता है। तो ये फोर्टी फाइव थ्री से भी कैंसिल हो रहा है क्योंकि इनके अंकों का सम चार पाँच नौ हो रहा है, तो ये हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस। फिर थ्री से डिवाइड करो फाइव, अब फाइव से डिवाइड कर दो वन, तो फोर्टी फाइव के प्राइम फैक्टर होंगे three into three into five. Sixty के करने थर्टी, फिर टू से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन, अब थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव और फाइव से डिवाइड करेंगे one, two into two into three into five, ये सिक्सटी के प्राइम फैक्टर होंगे। थर्टी सिक्स, टू से डिवाइड करेंगे एटीन, टू से डिवाइड करेंगे नाइन और नाइन को करते थ्री से, और फिर जब तक वन नहीं आ जाए तब तक करते रहते हैं। इसी प्रकार से फोर्टी फाइव के कर, फिफ्टी फाइव के, फिफ्टी फोर के करेंगे ट्वेंटी सेवन, अब ये थ्री से डिवाइड होगा नाइन, फिर थ्री से डिवाइड होगा थ्री और फिर थ्री से डिवाइड होगा वन। तो फिफ्टी फोर के हो जाएंगे two into three into three into three. तो ये प्राइम फैक्टर है। तो प्राइम फैक्टर करके ही हम एलसीएम और एचसीएफ भी फाइंड करते हैं। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the LCM of the given number. तो एलसीएम फाइंड करने के लिए इनके प्राइम फैक्टर ही तो करने पड़ेंगे हमको। तो एटीन की जब प्राइम फैक्टर करते हैं पहले तो ये नाइन आ जाएगा, फिर थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा, फिर थ्री से डिवाइड करेंगे वन, और फोर्टी फाइव के कर लीजिएगा फिफ्टीन, फाइव और वन। अब देखो एटीन के जो फैक्टर आए हैं प्राइम फैक्टर वो आए हैं two into two into sorry three into three, और फोर्टी फाइव के आए हैं three into three into five. अब एलसीएम फाइंड करना है, तो एलसीएम के लिए हम क्या करते हैं, कोई एक फैक्टर पूरे लिख लीजिए, जिसके ज़्यादा हो जिसके पास फैक्टर वो लिख लिए जाते हैं। तो यहाँ तो बराबर ही है, तीन तीन दोनों में है, तो एक पहले वाले सब लिख लो, two into three into three into. अब इसमें ये देखते हैं कौन नंबर नहीं आया, ये वाले थ्री ये दिख रहे हैं, ये थ्री ये दिख रहे हैं, ये पाँच इसमें नहीं आए, इनका सबका मल्टीप्लाई ही, इन सब नंबर का मल्टीप्लाई ही एलसीएम होगा। एलसीएम से मतलब है ऐसा छोटा सा छोटा नंबर जो 18 की टेबल में भी आए और 45 की टेबल में भी आए, तो इनका मल्टीप्लाई जब करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह, पैंतालीस दूनी नब्बे, तो एलसीएम इनका हो गया नाइन्टी। नाइन्टी एक ऐसा नंबर है जो 18 की टेबल में भी आता है और 45 की टेबल में आती है, लेकिन ये छोटे से छोटा नंबर, इससे बड़े तो बहुत होंगे लेकिन इससे छोटा कोई नंबर नहीं होगा। तो इसी प्रकार से आप एक फाइंड करेंगे, ये एलसीएम इसका, ये आपके लिए होमवर्क में है, इसे आप स्वयं करेंगे। देखते हैं नेक्स्ट। इसी प्रकार से और भी नंबर हैं जिनके भी हमको एलसीएम ही फाइंड करने हैं, तो प्राइम फैक्टर करके आप एलसीएम फाइंड कर सकते हैं या मल्टीपल करके भी कर सकते हैं, लेकिन आप प्राइम फैक्टर करके इनके एलसीएम निकालें। day 69 की क्लास देखते हैं, इसमें भी एलसीएम और एचसीएफ से रिलेटेड ही क्वेश्चन है। कहा गया Sharda has 345 science book, Sharda के पास 345 किताबें साइंस की हैं, एंड 210 इंग्लिश बुक, और इंग्लिश की 210 बुक्स हैं। सी वांट्स टू अरेंज, अब वो इन्हें व्यवस्थित करना चाहती है इन सभी किताबों को अलमारी, जो अलमारी की तख्तियां होती हैं उनमें अपने स्कूल की। इस प्रकार से both books each shelf are equal, और जो ढेर उसके बने तख्तियों पर वो इक्वल संख्या में हो। तो find the minimum number of books that are to be put. अब देखो यहाँ मिनिमम कहा गया है, जब मिनिमम कहा जाता है तो हमें एलसीएम निकालना पड़ता है, लेकिन एलसीएम निकालने से ये नहीं होगा, हमें फाइंड करना पड़ेगा इनका एचसीएफ।
तो यहाँ मैक्सिमम नंबर होना चाहिए। तो अगर इन दोनों नंबरों का हम एच सी एफ फाइंड कर लें तो हम बता सकते हैं कि एक तख्ती पर वह अधिक से अधिक कितनी किताबें रखें जिससे सब किताबों के ढेर इक्वल इक्वल संख्या में, बराबर संख्या में रहें। तो इनके फैक्टर करेंगे, 345 के कर लीजिएगा, 1 1 5। अब 5 से ये जा रहा है, 5 2 जा 5 3 जा, तो इसके फैक्टर इतने हो गए। अब 210 के कर लीजिएगा, 1 0 5, 3 से हो जाएगा 3 3 जा 3 5 जा, और फिर 5 से 5 7 जा और 7 ही आ गए। तो अब इनका एलसीएफ फाइंड करने के लिए हम 345 के जो फैक्टर निकाले हैं वो आए हैं 3 इंटू 5 इंटू 23, और 210 के जो फैक्टर आए हैं वो आए हैं 2 into 3 into 5 into 7। HCF find करने के लिए हम क्या करते हैं, इनका कॉमन नंबर निकालते हैं, ऐसे फैक्टर जो दोनों के साथ हों। जैसे एक 3 इसमें भी है और इसमें भी है, 5 इसमें भी है और इसमें भी, इसके अलावा कोई नंबर कॉमन नहीं, एक ये 2 और है, सॉरी ये 23 2 नहीं है, तो ये नंबर दो कॉमन थे 3 इंटू 5, इनका मल्टीप्लाई करेंगे 15, तो वो 15 15 के ढेर में अगर किताबों की अलमारी में सजाती है तो सभी ढेर ऐसे बनेंगे जब सब में 15 15 किताबें होंगी। तो इसमें एच सी एफ फाइंड करके करेंगे, लेकिन यहाँ मिनिमम कहा गया है या मैक्सिमम कहना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड द मैक्सिमम लेंथ। देखो यहाँ पर मैक्सिमम कह दिया, अधिक से अधिक। Rope with can be divided into pieces length metre completely. ये 30 मीटर, 15 मीटर और ये मीटर है, लेकिन यहाँ पर ये लिखा हुआ वो है बड़े से बड़े रस्सी की लंबाई बताइएगा जिससे इन सबको मापा जा सके, यहाँ पर ये कहना चाहिए। तो हम क्या करें, इनका एच सी एफ फाइंड करेंगे। 30 के जो फैक्टर होंगे वो हो जाएंगे 2 इंटू 3 इंटू 5, और 15 के फैक्टर होंगे 3 इंटू 5, और 25 के फैक्टर होंगे 5 इंटू 5। एच सी एफ निकालने के लिए आपसे कहा गया, इनका एच सी एफ ही आंसर होगा। तो केवल एक नंबर ऐसा है जो तीनों संख्याओं में कॉमन है, 5, ये 5। तो बड़े से बड़ी रस्सी 5 मीटर की होनी चाहिए जिससे हम ये तीनों लंबाइयों को बराबर बराबर नाप सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है एट कानपुर बस स्टैंड, यानी कानपुर बस स्टॉप से bus buses from Kanpur to Lucknow, Kanpur से लखनऊ के लिए बस जाती है प्रत्येक 12 मिनट पर, और प्रयागराज के लिए जाती है प्रत्येक 15 मिनट पर, और अयोध्या के लिए जाती है प्रत्येक 9 मिनट पर। यानी ये कहा जा रहा है लखनऊ बस स्टैंड से प्रयागराज के लिए बार हर लखनऊ वो सॉरी कानपुर से लखनऊ के लिए हर बारह मिनट में बस जाती है, इलाहाबाद के लिए हर पंद्रह मिनट में जाती है और अयोध्या के लिए हर नौ मिनट में जाती है। One day bus buses for all three places leaves Kanpur simultaneously. एक बार ऐसा हुआ ये बसें सब इकट्ठी छूटी हैं दस बजे, सुबह के दस बजे एक बार ये सभी बसें एक साथ छूटी हैं, एक लखनऊ के लिए, एक प्रयागराज के लिए, एक अयोध्या के लिए। तो ये कह रहे हैं अब दोबारा कब ऐसी स्थिति बनेगी, फिर एक साथ ही बसें छूटेंगी। तो ऐसी स्थिति के लिए हम क्या करेंगे, ये जो टाइम दिए थे इन टाइम का निकालेंगे एलसीएम, बारह पंद्रह और नौ मिनट का एलसीएम निकालेंगे। तो बारह के फैक्टर हो जाएंगे दो इंटू दो इंटू तीन और पंद्रह के फैक्टर हो जाएंगे थ्री गुणा पाँच और नाइन के हो जाएंगे थ्री इंटू थ्री। हमें निकालना इनका एलसीएम, तो जिसके पास ज़्यादा फैक्टर वो सब लिख लें, ज़्यादा इसके पास है two into two into three. अब देखो ये वाले थ्री आ चुके, ये फाइव नहीं आए तो वो भी लिख लेंगे, ये थ्री आ, आ चुके लेकिन ये थ्री नहीं आए तो वो ले लेंगे। इनका सबका मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच दिया पंद्रह दूनी पैंतालीस चौको एक सौ, इनका मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ अस्सी, यानी एक सौ अस्सी मिनट बाद दोबारा ऐसा चांस आएगा कि एक सौ अस्सी मिनट बाद ये बसें फिर एक साथ छूटेंगी। तो जब दस बजे एक बार छूट चुकी हैं तो एक सौ अस्सी मिनट का मतलब हो गया है एक सौ अस्सी को जब आप साठ से डिवाइड कर दोगे तो ये निकलेगा जाके तीन घंटा, यानी तीन घंटे बाद ऐसी स्थिति फिर बनेगी कि वह बसें फिर एक साथ ही छूटेंगी। तो दस बजे जब छूटेंगी तो दस में तीन घंटे और जोड़ देंगे तो फाइनल जवाब इसका हो जाएगा एक बजे, वन पी एम, यानी एक बजे वह बसें पुनः एक साथ छूटेंगी। इस सवाल को ऐसे किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू बकेट्स ऑफ कैपेसिटी, दो बाल्टी हैं, बकेट्स मीन्स होती बाल्टी, कैपेसिटी मीन्स उनमें पानी भरा जा सकता है, एक में पैंतीस लीटर और एक में अट्ठाईस litre. Find the capacity of vessel, vessel means होता बर्तन, तो उस बर्तन की कैपेसिटी बताइएगा। Milk of both buckets can be measured, तो वह बड़े से बड़ा बर्तन हमारे पास कौन सा होना चाहिए जिससे हम ये दोनों बाल्टियों में, जैसे मान लो दूध भरा हुआ एक में पैंतीस लीटर एक में अट्ठाईस लीटर, जिसे हम माप सकें, जिसकी हम नाप कर सकें। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, एच सी एफ फाइंड करते हैं, क्योंकि बर्तन जो होगा वो इसकी नाप से छोटा होगा। तो थर्टी फाइव के फैक्टर हो जाएंगे फाइव इंटू सेवन और ट्वेंटी एट के फैक्टर हो जाते हैं two into two into seven. तो जब एच सी एफ हम इनका निकालते हैं तो कॉमन नंबर लेते हैं, देखो सेवन इसमें भी है और सेवन इसमें भी है, तो सेवन ही इनका एच सी एफ आ गया। तो आप सेवन लीटर का बर्तन अगर ले लेंगे तो उससे हम ये दोनों बाल्टियों के दूधों को नाप सकते हैं, पूरा पूरा नप जाएगा, कतई बचेगा नहीं। नेक्स्ट है और last question, Find the number of books from which heap of 16 books, 24 books और 32 books can be made separately leaving no books at all. यहाँ भी यही कहा गया कि आपके पास 16 किताबें हैं, 24 हैं और 32 हैं, इन किताबों के ढेर हैं। अब आप इनको फिर बनाना चाहते हैं, इनके ढेर can be made separately leaving no books, इन्हें अलग अलग रखना चाहते हैं तो कोई बुक बचनी नहीं चाहिए। तो ऐसी स्थिति में वो ढेर कितने कितने होने चाहिए जो कोई किताब बचनी नहीं चाहिए। इनका भी हम क्या फाइंड करेंगे, एच सी एफ। तो 16 के फैक्टर हो जाएंगे two into two into two into two और 24 के फैक्टर हो जाएंगे two into two into two into three, तीन दूनी छः दूनी बारह दूनी चौबीस, और 32 के हो जाएंगे two into two into two पाँच बार। हमें एच सी एफ फाइंड करना है। एच सी एफ के लिए क्या निकालते हैं, कॉमन। देखो दो दोनों में है तो ये लिख लिया, ये दो दोनों में है तो हमने ये भी लिख लिया, ये वाले दो दोनों में है तो ये भी हमने लिख लिए, लेकिन ये वाला दो इसमें तो है इसमें, लेकिन यहाँ नहीं है, तो केवल इतना ही रखें। इनका मल्टीप्लाई हो जाएगा 8, यानी अब आप किताबों को 8 8 के ढेर में रखेंगे तो कोई किताब नहीं बचेगी और सभी किताबें ढेर में पूरी पूरी आ जाएंगी। ठीक, तो इस क्लास में इतना ही। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।